दोस्तों, जब भी मैं लोन्स या फिर डेट्स की बात करता हूँ तो आपके दिमाग में सबसे पहले क्या आता है? आप ज़रूर यही सोचते होंगे कि लोन्स मतलब एक स्ट्रेसफुल लाइफ, पैसों की हमेशा तंगी रहना, हमेशा पैसों के बारे में ही सोचते रहना और जितना जल्दी हो सके अपने लोन्स को ख़त्म कर देना। बचपन से लेके अब तक हम अपने पेरेंट्स और अपने बाकी एडवाइज़र से हमेशा यही सुनते आए हैं कि अगर हमारे ऊपर कोई कर्जा है तो उसे जल्दी से जल्दी हमें ख़त्म कर देना चाहिए और जितना हो सके हमें इन लोन्स और कर्ज़ों से दूर रहना चाहिए, क्योंकि यही हमारे लिए सबसे अच्छा है। लेकिन दोस्तों, सच ये है कि मेजोरिटी लोगों को लोन्स इसलिए बुरे लगते हैं क्योंकि उन्हें इसकी नॉलेज ही नहीं है। और मैं आपको गारंटी देता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद आपकी पूरी साइकोलॉजी ही चेंज हो जाएगी और आप बिल्कुल अलग सोचने लगोगे डेट्स के बारे में। दोस्तों, क्या आपको पता है कि मार्क जुकरबर्ग, जो कि दुनिया के टॉप टेन रिचेस्ट पर्सन में से एक है, उनकी नेटवर्थ फिलहाल 121 बिलियन डॉलर है। उन्होंने 2011 में एक होम लोन लिया था 5.9 मिलियन डॉलर्स का, वो भी पूरे 30 सालों के लिए, और उस समय उनकी नेटवर्थ 15.6 बिलियन डॉलर थी। और ये लोन अमाउंट कुछ भी नहीं है उनकी टोटल वेल्थ के सामने। आप भी कंफ्यूज होंगे कि भला एक मार्क जुकरबर्ग जैसे बिलियनियर को एक लोन की क्या ज़रूरत पड़ गई। सो don't worry, आपको इसका भी आंसर मिल जाएगा वीडियो एंड होने तक। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अमेजिंग बुक की समरी शेयर करने वाला हूँ जिसका नाम है the value of debt on building wealth, जिसे लिखा है THOMAS J. ANDERSON ने। इस बुक में उन्होंने बताया है कि कैसे आप लोन्स को स्मार्टली यूज करते हुए अपने लिए एक वेल्थ क्रिएट कर सकते हो। और मैं इस बात के लिए श्योर हूँ कि इस बुक की समरी जानने के बाद आपका माइंडसेट चेंज हो जाएगा और आप कहोगे कि लोन्स इतने भी बुरे नहीं होते जितना कि उन्हें समझा जाता है। सो, दोस्तों, इस बुक के पहले लेसन की बात करें तो वो कहता है कि paying off loans early is not a best strategy. Author कहते हैं कि हमें अपने लोन्स को पे करने में ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, उसकी जगह हमें लोन्स को स्मार्टली यूज़ करना चाहिए ताकि हम उससे अपनी वेल्थ क्रिएट कर सकें और फाइनेंशियली स्ट्रांग हो सकें। एग्जाम्पल के तौर पर आप मान लो कि दो दोस्त हैं राम और रोहन, जिन्होंने एक साथ ही पढ़ाई की और दोनों की ही किसी अच्छी सी कंपनी में जॉब लग गई सेम सैलरी पर, और दोनों ने ही अपनी ट्वेंटीज़ की एज में ही 20 लाख रुपए का होम लोन ले लिया। लेकिन राम ने होम लोन लिया 20 सालों के लिए ताकि उसे कम इंटरेस्ट पे करना पड़े, और वहीं रोहन ने 20 लाख रुपए का होम लोन लिया 30 सालों के लिए। दोनों का इंटरेस्ट रेट सेम है 7% का। अब राम सोचता है कि उसे जल्दी से जल्दी अपना लोन खत्म करना चाहिए, इसलिए वो ईएमआई देता है 15,000 पर मंथ की, प्लस वो बैंक को कुछ एक्स्ट्रा पेमेंट और करता है ताकि उसका लोन जल्दी खत्म हो सके और उसे कम इंटरेस्ट देना पड़े। लेकिन रोहन थोड़ा स्मार्ट है, वो बैंक को सिर्फ उसकी ईएमआई देता है तेरह हजार रुपये पर मंथ। वो एक्स्ट्रा ईएमआई और एक्स्ट्रा पेमेंट की बजाय सात हजार रुपये इन्वेस्ट करता है स्टॉक मार्केट में। अब क्योंकि राम ईएमआई भरने के साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा पेमेंट भी कर रहा है बैंक को ताकि उसका लोन जल्दी खत्म हो जाए, तो उसने अपना लोन सिर्फ पंद्रह सालों में चुका दिया। अब आप सोचोगे कि राम ने काफ़ी सही किया अपना लोन जल्दी खत्म करके, जिसकी वजह से उसे कम इंटरेस्ट पे करना पड़ा। वहीं दूसरी तरफ रोहन अभी भी अपनी ईएमआई भर रहा है और साथ ही साथ इन्वेस्ट भी कर रहा है। अब राम सोचता है कि मेरे ऊपर कोई भी कर्जा नहीं है तो मुझे भी दस हज़ार रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करने चाहिए स्टॉक मार्केट में, और दोनों को ही सेम पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलता है अपनी इन्वेस्टिंग पर। अब पंद्रह साल और बीत जाने के बाद रोहन ने भी अपना सारा लोन पे कर दिया है, लेकिन तीस साल बाद।
अब क्योंकि राम ने अपना सारा लोन सिर्फ पंद्रह सालों में ही पे कर दिया था तो उसे टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ा बारह लाख पचास हज़ार रुपये। मतलब जो टोटल अमाउंट उसे बैंक को देना पड़ा वो है थर्टी थ्री लैक्स। अब क्योंकि रोहन ने काफ़ी लंबे टाइम के लिए लोन लिया था तो उसे इंटरेस्ट भी ज़्यादा पे करना पड़ा, जो कि राम के इंटरेस्ट से डबल से भी ज़्यादा है। वहीं उसने बैंक को टोटल अमाउंट जो पे किया वो है 49 लैक्स। अब जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं वो यही सोचेंगे कि रोहन को लॉस हुआ है क्योंकि उसने ज़्यादा इंटरेस्ट पे किया है बैंक को। एक दिन राम और रोहन आपस में बात कर रहे थे तो राम कहता है कि यार रोहन, तुम कितने बेवकूफ़ हो, तुमने बैंक को 28 लाख रुपए से भी ज़्यादा का इंटरेस्ट पे किया और 30 सालों तक ईएमआई और टेंशन वाली लाइफ जी, और मुझे देखो मैंने सिर्फ 15 सालों में ही अपना लोन ख़त्म कर दिया और 15 सालों से मैं इन्वेस्ट भी कर रहा हूँ, जिसकी वजह से मेरे पास आज 68 लाख रुपीज़ हैं। तो रोहन इस पर जवाब देता है कि हाँ, तुम्हारे अकॉर्डिंग मैं बेवकूफ़ हूँ क्योंकि मैंने बैंक को ज़्यादा इंटरेस्ट पे किया है। जो तुम पिछले पंद्रह सालों से इन्वेस्टिंग कर रहे हो वो मैं पिछले तीस सालों से कर रहा हूँ और मेरी इसी बेवकूफ़ी की वजह से आज मेरे पास पाँच करोड़ हैं। ये सुनने के बाद राम के वक्त और जज्बात बदल गए और उसका रिएक्शन कुछ इस तरीके का था और वहीं रोहन का रिएक्शन कुछ इस तरीके का। और सिर्फ इतना ही नहीं, राम पचास साल की उम्र में पूरी तरह से फाइनेंशियली फ्री भी हो चुका है क्योंकि अब उसे पैसों के लिए कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है। वो इसलिए जैसा कि रोहन ने कहा कि उसके पास अब पाँच करोड़ रुपए हैं, अगर उसे अपनी इन्वेस्टमेंट पर सिर्फ दो परसेंट का डिविडेंड मिलता है, मतलब ईयरली उसे दस लाख रुपए का डिविडेंड मिला और उसकी मंथली इनकम हुई एटी थ्री थाउजेंड से भी ज़्यादा, जो कि उसकी सैलरी से भी काफ़ी ज़्यादा होगी। ये सब सुनने के बाद राम को काफ़ी जेलस फील हुई, तो वो अब सोचता है कि वो बहुत ही अग्रेसिवली मार्केट में इन्वेस्ट करेगा। वो दस हज़ार की जगह बीस हज़ार रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करेगा, लेकिन उसे जॉब भी करनी पड़ेगी क्योंकि उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। वहीं दूसरी तरफ रोहन को अब पैसों के लिए कोई काम नहीं करना, उसका डिविडेंड ही उसके लिए सैलरी है। क्योंकि अब रोहन बिल्कुल टेंशन फ्री लाइफ जीना चाहता है तो अब वो कोई इन्वेस्टमेंट भी नहीं करता। वहीं राम अभी भी अग्रेसिवली मार्केट में इन्वेस्ट कर रहा है जॉब करते हुए, लेकिन दस सालों बाद जो उसके पास अमाउंट होगा वो है तीन करोड़ तीस लाख रुपए। रोहन ने अगले दस सालों तक कोई इन्वेस्टमेंट नहीं की, लेकिन कंपाउंडिंग के मैजिक ने उसके पाँच करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट को बीस करोड़ से भी ज़्यादा में ग्रो कर दिया है। तो आप देख सकते हो रोहन ने कैसे स्मार्टली लोन्स को यूज़ करके अपनी बड़ी वेल्थ क्रिएट की। सो इस पॉइंट से ऑथर ये कहना चाहते हैं that loans are not bad if you think different and invest smartly, जिसका मतलब है लोन्स बुरे नहीं है अगर आप थोड़ा डिफरेंट तरीके से सोचो और उन पैसों को स्मार्टली इन्वेस्ट करो। लेकिन आपको इस एग्जाम्पल से बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑथर के अकॉर्डिंग सभी लोन्स सेम नहीं होते हैं, क्योंकि कुछ लोन्स आपको हर कीमत पर लॉस ही देंगे। मतलब ऐसे लोन आपके लिए टोटली वेल्थ डिस्ट्रॉयर होते हैं और इस बात में कोई डाउट नहीं है कि आपको इस तरह के लोन्स को टोटली अवॉइड करना चाहिए। और इसीलिए दूसरे पॉइंट में ऑथर कहते हैं कि आपको डिफरेंस पता होना चाहिए ऑपरेसिव डेट्स और एनरिचिंग डेट्स के बीच में। अगर आप भी कंफ्यूज्ड हैं ऑपरेसिव डेट्स और एनरिचिंग डेट्स के बीच में, तो मैं आपको बता दूं कि ऑपरेसिव डेट्स ऐसे लोन्स होते हैं जिनमें आपको काफ़ी हाई इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ता है जिससे भी आपने लोन लिया है, जैसे किसी पर्सन या फिर किसी बैंक से। क्रेडिट कार्ड्स ऑपरेसिव डेट्स का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है जिस पर आपको काफ़ी हाई इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ता है और ऑथर के अकॉर्डिंग हमें ऐसे लोन्स को टोटली अवॉइड करना चाहिए।
अगर आप टाइम पे पेमेंट नहीं करते हो तो बैंक आपसे हाई इंटरेस्ट रेट के साथ साथ एक लेट फीस भी चार्ज करते हैं। ओवरऑल आप बैंक को इतना ज़्यादा अमाउंट पे कर देते हो इंटरेस्ट के रूप में, जिसकी वजह से आपकी जो वेल्थ थी भी नहीं, वो भी चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ अगर आपने किसी पर्सन से लोन ले रखा है, अगर आप उसे टाइम पर पेमेंट नहीं करते हो तो हो सकता है कि आपके साथ वो मिसबिहेव करे, आपको बुरा भला बोले, जिसकी वजह से आपके रिलेशंस भी ख़राब होंगे। इसलिए ऑथर कहते हैं कि हमें हर तरह के ऑप्रेसिव डेट्स को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ऐसे डेट्स से दूर रहना ही हमारे लिए समझदारी है। ऑथर हम सभी को एनरिचिंग डेट्स पर फोकस करने के लिए कहते हैं, क्योंकि ऐसे डेट्स आपसे लो इंटरेस्ट रेट चार्ज करते हैं। इनमें आपको टैक्स बेनिफिट भी मिलता है जो कि आपको ऑप्रेसिव डेट्स में देखने को नहीं मिलता। और सबसे बड़ी बात ये लॉन्ग टर्म लोन्स होते हैं। सो आप लॉन्ग टर्म लोन्स को लो इंटरेस्ट रेट के साथ स्मार्टली यूज़ कर सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पर मान लो कि आप एक बहुत ही स्टेबल जॉब करते हो और आपकी सैलरी भी काफ़ी अच्छी खासी है और आपके पास 10 लाख रुपए की सेविंग्स है जिन्हें कि अब आप यूज़ करना चाहते हो और अब आप सोच रहे हो कि आपको एक घर ले लेना चाहिए अपने और अपनी फैमिली के लिए। तो आपके लिए समझदारी की बात यह होगी कि आप डायरेक्ट 10 लाख रुपए किसी घर को खरीदने की बजाय बैंक से होम लोन लो जो कि आपको 6 से 7 परसेंट पर मिलेगा और आप अपनी इस 10 लाख रुपए की सेविंग्स को स्मार्टली किसी ऐसी जगह पर इन्वेस्ट करते हो जहां आपको इस बैंक के इंटरेस्ट से ज़्यादा रिटर्न मिले और आपको इस होम लोन को सिंपल ईएमआई के थ्रू पे करना है, जिसका मतलब कि आपको 10 लाख रुपए एडवांस में मिल रहे हैं इन्वेस्ट करने के लिए, जिसकी इंस्टॉलमेंट्स आप हर मंथ ईएमआई के रूप में दोगे। अब आप सोचोगे कि जब हमें हर मंथ ईएमआई देनी ही है तो भला हम इतनी टेंशन वाली लाइफ क्यों जिए लोन्स लेकर। लोन लेने की बजाय हम हर मंथ एसआईपी के थ्रू भी तो इन्वेस्ट कर सकते हैं। सो दोस्तों, ऐसा मैंने इसलिए कहा क्योंकि जब भी आप कोई लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करते हो तो आपको उस पर ज़्यादा रिटर्न्स मिलते हैं एज कंपेयर टू जब आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्ट करते हो। दोनों तरीकों के ही अपने अपने फायदे और नुकसान है, लेकिन अगर आप प्रॉपर नॉलेज के साथ एक बड़ा अमाउंट लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हो तो आपको अच्छे रिटर्न्स ही मिलेंगे। जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि मार्क जुकरबर्ग ने भला एक होम लोन क्यों लिया जबकि वो इसे ईजिली अफोर्ड कर सकते थे। तो इसका पहला रीजन है कि उनका इंटरेस्ट रेट इन्फ्लेशन रेट से कम था और वो अपने कैपिटल को किसी ऐसी जगह पर इन्वेस्ट करना चाहते थे जहां उनका कैपिटल ज्यादा तेजी से ग्रो हो सकता था इन्फ्लेशन रेट के मुकाबले। क्योंकि उनके लोन का इंटरेस्ट रेट इन्फ्लेशन रेट से भी कम था, इसलिए उन्हें बैंक को एक निग्लिजिबल इंटरेस्ट पे करना पड़ा जो कि उनके लिए ऑलमोस्ट फ्री मनी थी, और वो अपना अमाउंट ऐसी जगह पर इन्वेस्ट कर पाए जहां से उन्हें बहुत ही अच्छे रिटर्न्स मिले और उनका कैपिटल भी तेजी से ग्रो हुआ। इसका मतलब उन्होंने एक बहुत ही स्मार्ट गेम खेला एक होम लोन लेकर। दोस्तों, तीसरा और आखिरी लेसन जो मैंने इस बुक से सीखा उसका नाम है फाइनेंशियल लाइफ मेथड, जिसमें एल का मतलब है लॉन्च, आई का मतलब है इंडिपेंडेंस, एफ का मतलब है फ्रीडम और ई का मतलब है इक्विलिब्रियम। ऑथर कहते हैं कि इन चार पॉइंट्स को डिटेल में समझने के लिए सबसे पहले आपको अपनी नेटवर्थ कैलकुलेट करनी है, जिसका एक बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है assets minus liabilities. In short मैं आपको समझा देता हूं कि एसेट्स वो होते हैं जिन्हें आप खुद ओन करते हो और उन पर आपका ही राइट है, जैसे आपकी कार, आपका घर, आपका बैंक बैलेंस या फिर आपकी इन्वेस्टमेंट्स। वहीं लाइबिलिटीज़ वो होती हैं जो पैसा आपको किसी और को देना है, उस पर आपका कोई राइट नहीं है। और लाइबिलिटीज़ को हम डेट्स भी कह सकते हैं, जैसे कि आपका car loan, home loan, personal loan या फिर किसी रिलेटिव से उधार लिया हुआ पैसा, ये सब आपकी लाइबिलिटीज़ हैं। जब आप अपने एसेट्स को लाइबिलिटीज़ से सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको अपनी एक्चुअल नेटवर्थ का पता चल जाएगा। अगर आपकी नेटवर्थ आपकी एनुअल इनकम की आधी है तो आप अभी एल यानी कि लॉन्च फेज में हो। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपकी नेटवर्थ एक लाख रुपए है तो आपकी एनुअल इनकम दो लाख रुपए होगी, मतलब आपकी नेटवर्थ आपकी एनुअल इनकम की हाफ है, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। वहीं दूसरी तरफ अगर आपकी नेटवर्थ आपकी एनुअल इनकम के बराबर है या फिर उससे ज़्यादा है तो आप अभी आई यानी कि इंडिपेंडेंस फेज में हो। पिछले एग्जाम्पल के साथ कंटिन्यू करें तो अगर आपकी नेटवर्थ एक लाख रुपए है तो आपकी एनुअल इनकम या तो एक लाख होगी या फिर उससे थोड़ी ज़्यादा होगी। और जब तक आपकी नेटवर्थ आपकी एनुअल इनकम का पाँच गुना या फिर उससे ज़्यादा नहीं हो जाती है तब तक आप लॉन्च और इंडिपेंडेंस फेज में ही रहोगे। अगर आपको इस लॉन्च और इंडिपेंडेंस फेज से बाहर निकलना है तो आपको अपनी नेटवर्थ को थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। अगर आपकी एनुअल इनकम दो लाख रुपए है और आपकी नेटवर्थ दस लाख रुपए, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप लॉन्च और इंडिपेंडेंस फेज के बाहर आ चुके हो। ये आपके लिए अच्छा साइन है, लेकिन अभी आप फ्रीडम फेज तक नहीं पहुंचे हो। फ्रीडम फेज तक पहुंचने के लिए आपको अपनी नेटवर्थ को बढ़ाना पड़ेगा और इसके लिए आपको जितना हो सके उतना अपने कर्जों को कम करना पड़ेगा, यानी कि मिनिमाइज करना होगा। और इसके लिए आपको अपना डेट रेशियो कैलकुलेट करना पड़ेगा। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपकी नेटवर्थ है दस लाख रुपए लेकिन आपके कर्जे हैं आठ लाख रुपए, तो आपका डेट रेशियो हुआ debt divided by net worth is equal to zero point eight, जो कि एक बिल्कुल भी अच्छा साइन नहीं है और अभी आप दूर दूर तक फ्रीडम फेज में नहीं हो। जब आप अपनी लाइबिलिटीज को मिनिमाइज कर दोगे और अपने एसेट्स को बढ़ाओगे तो आपकी नेटवर्थ ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी और अब आप एक्चुअल में फ्रीडम फेज में आ चुके हो। इक्विलिब्रियम फेज तक पहुंचने के लिए आपको अपनी लाइबिलिटीज को बिल्कुल जीरो करना पड़ेगा, यानी कि बिल्कुल ही कर्जा मुक्त होना पड़ेगा। और जब आप ऐसा कर लोगे तो आपकी नेटवर्थ इक्वल हो जाएगी आपके एसेट्स के। और इस फेज में आप बिल्कुल टेंशन फ्री होते हैं क्योंकि आपके ऊपर कोई भी कर्जा नहीं है और आपको पैसों की भी चिंता नहीं है क्योंकि आपके एसेट्स ही आपको इतना पैसा कमा कर दे रहे हैं कि आप उन पैसों को दोबारा से री इन्वेस्ट कर सकते हो ताकि आप फ्यूचर में और ज़्यादा वेल्दी बनो। तो दोस्तों ये थी the value of debt on building wealth book की समरी। अगर ये समरी आपको इंटरेस्टिंग लगी हो तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप इस बुक को ज़रूर परचेज करो, क्योंकि इस बुक में जो आपको वैल्यू मिलेगी वो इसके प्राइस के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा है। अगर आपको कुछ भी नया सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को लाइक करो और मेरे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करो ऐसी एजुकेशनल वीडियोस और देखने के लिए, और अपना वैल्यूएबल टाइम इस वीडियो को देने के लिए थैंक्स।